हेलो एन नमस्कार दोस्तों GKNGS की क्लास नमबर 12 में आप बहुत बहुत स्वागत है और दोस्तों आज हम डिस्कुस करने जा रहे हैं प्रमुप छेत्र और उनके जनक जैसा कि आधुनिक ओलम्पिक छेत्र हो गया और ऐसे कितने ही जो छेत्र उनके जनक कौन है तो इस बार हम हम डिसकुस करेंगे जो कि mummy माहत्मू टॉप कैसे कई बार क्वेस्चिंग बन जाते हैं जो आज की वीडियो हमने रखे हैं तो सभी जिन से रिलेटिज जनक पूछी जाते हैं वो आज वीडियो में पिरमक हमने रखे हैं जो कि इस तरीके से एक question frame हो सकता है जिसका answer आपको इस तरीके का आपको वीडियो में पता चल जाएगा चलिए शुरू करते हैं आपने इस वीडियो को और देखते हैं वो questions तो दोस्तों आप इस तरीके से यहां पर देखते हैं एक तरीके एक तरफ हमने रखे हैं यहां पर छेतर यानिक इस तरीके से एक तरफ उनके आंसा है ठीक है जो कि कुछ इस तरीके से हैं सबसे पहले से शुरू करते हैं यहां पर कि जीब विज्ञान और जन्तु विज्ञा जिसे जन्तु विज्यान भी कहते हैं इसके जनक कौन है तो आपको याद रखना है इसके जनक है अरस्तु इसके जनक कौन है तो आपको याद रखना है कि अरस्तु जो है जीप विज्यान के जनक है ठीक है अगला आता है रसान विज्यान इसके जनक कौन है तो आपको याद एक काफी Psychology बन जाते हैं ठीक है? तो आपको याद रहना है कि रचाना विज्ञान की जनक थे लिवोजीर इतिहास बहुत ही εज़ी सबको बता ही होगा यह उतिहास के फादर कहते है जनक यो है इतिहास के हेरोडोटस है ठीक है तो यह आपको याद रखना है यह यह काफी question बन जाता हैत अगला है भूगल भूगोल के जनक कौन है तो आपको याद रखना है एरे टोस्थनीज जो है आपके भूगोल के जनक है अब आता है आधुनिक भूगोल यानि कि आधुनिक भूगोल के आपके जनक कौन है तो आपका अंसर हो जाएगा अलेकजंडर बॉन हमबल्ट ठीक है अलेकजेंडर बॉन हमबल्ट जो है आपके आधनिक भूगोल के जनक है तो यह आपको याद रखना है ठीक है और अगला है कुछ इस तरीके से आपके सामने अर्थ सास्त्र यानि की एकोनोमेक्स इकनोमेक्स के जनक है अगर आपने इकनोमेक्स पढ़िए तो आपको यह आसानी से याद होगा तो आप आसानी से इस तरीके के कोश्चन को सही कर सकता है ठीक है अगला है बनस्पती सास्त्र बनस्पती सास्त्र के जनक है थियो फ्रेश्टस जी हैं दुस्तों थियो फ्रेश् यह काफी important question है कई बार बना है आपके exam में तो आपको याद रखना है पाणनी संस्कृत ब्याकरण के जनक है तो आपको याद रखना है आपके संस्कृत ब्याकरण के जनक है ठीक है अगला देख लेते हैं जो कि आपके सामने कुछ इस पुरकार से भारतिय पुनर जागरण बारतिय पुनर जागरण है काफी important question बन जाता है जो कि एक मुख्य है आपका प्रिश्ण बनता है इस तरीके से तो आपको याद रखना है बारतिय पुनर जागरण के जनक माने जाते हैं राजा राम मोहन राय जो की important question है अगला है आयरुवेद चिकस्था आयरुवेद चि युनानी चिकस्सा बिज्ञान के जनक है हिप्पोक्रेटस तो आपको याद रखना है हिप्पोक्रेटस जो है युनानी चिकस्सा बिज्ञान के जनक है ठीक है अगला है भारत में नागरिक सेवा के जनक जो भारत में नागरिक सेवा उसके जनक कौन है तो आपका अंसर हो ज सिक्षा के जनक आधुनिक सिक्षा के जनक कौन है तो आपका अंसर है स्री चार्ल्स ग्रांट स्री चार्ल्स ग्रांट चार्स ग्रांट थे जो भारत में आधुनिक सिक्षा के जनक माने जाते हैं ठीक है अगला है परमाणूर्जा जो परमाणूर्जा है इसके जनक माने जात ठीक है अगला है भारत में आधनिक चित्रकला भारत में आधनिक चित्रकला के जनक कौन मान जाते हैं तो आपका अंसुर जाएगा नंदलाल बोस ठीक है निमा हो मिज्या भावाट से जान सकते हैं इनके बार हो मिज्यां सब्सक्राइन हैं और इस सारी ड्रॉय जासकता है पहला है बहरत में चित्रतिक तो नंदलाल बुस्ट् wanna q Mina gidriving की जनन Penis कि जननी पालिय कि जननी किसे माना जाता है तो आपका अशार है गांप की जननी सअयुका राजंग मैं सुन्त वीरिगा सुजनर्णिक जणक कि माना जाता है तर बर घीच कोरियन embarrassing होぎ अस्ट कर्सिंदा करना घाल फिन जाता है के आधनिक खेल की सी जंदता कुण है तो चैनली जो हमारा क्वाश्चन था उसका या हो जाएगा थमिल में इसका लॉख आपका पीरेडी क्वर्टिन जो है आपके आधुनिक ओलमपिक खेल के संस्थापक है यानि कि जनक है ठीक है अगला है रूसी क्रांती यानि कि रसीन क्रांती के जो जनक है वो है निकुलाई लेने इस तरीके की भी कॉश्चन बन जाता है जो इंपोर्टेंट थे तो आपको याद रखना है गजल के जनक माने जाते हैं मिर्जा गालिप ठीक है आधुनिक उदारबाद यह काफी इंपोर्टेंट है एक दो बार काफी इंपोर्टेंट एक्जाम में बन जाता है और स्टेट लेबल में तो यह कई बार आ चुका है तो आपको याद रखना है कि जॉन परसंस हैं जिनके बारे हम आज इस वीडियो में डिस्कुस कराएं से बहुत सारी छेते हैं जिनके रिलेटेट कॉशन बन सकते हैं तो आपको उन सारों को पढ़ लेना है और ऐसी ही बहुत सारी वीडियो के लिए आप चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और भी अगर आप चाह आपने दोस्तों के साथ ताकि वीडियो देख सके हैं और बैल आइकन पर क्लिक कर दिए ताकि अगर नई वीडियो अप्लोड हो हमारे चैनल पर तो वह आपको उत्रणत मिल जाए तो मिलता है कि नई वीडियो साथ तप्सक्राइब नमस्का थैंक्स रोटिंग टेक केर बाई